जो लोग अक्टूबर और नवंबर के महीने में ज़्यादा परेशान रहते हैं उनके लिए ये वीडियो है। तो प्रोफेसर साहब, जो दीपावली के दिन होते हैं ना, ये बहुत अच्छे दिन होते हैं। सौ में से तैंतीस परसेंट लोग ऐसे हैं जो इन दिनों में बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं।
ग्रहों के राजा हैं सूर्यदेव। जब हमारे राजा ही कमजोर हो जाएं तो प्रजा का क्या हाल होगा। सौ में से तैंतीस परसेंट लोगों का सूर्यदेव जिसका बलवान होता है उनके काम डाउन होने शुरू हो जाते हैं।
यानी उच्च वाले सूर्य भी परेशान और नीच वाले भी परेशान।
परेशान और नीच वाले सूर्य, हाँ, इसलिए तैंतीस परसेंट लोगों को मैंने बोला। इस बार तो मंगल भी नीच का आ रहा है, राहु नीच का।
जी।
जो आपने कमाना था इतना ज़्यादा वो कमा नहीं पाओगे इस दीपावली पे। कहते हैं हमने तो बहुत कुछ लगाया था इस दीपावली पे, बिकेगा नहीं। इस बार दीपावली इतनी अच्छी नहीं जाने वाली। कनक धारा स्रोत पढ़ते तभी तो हम दीपावली के दिन पढ़ते ना कनक धारा स्रोत, श्री सुक्तम।
जी।
तो दीपावली पे हम क्यों पढ़ते हैं, यही एक कारण है। का जो मन है वो लग नहीं रहा होगा इन दिनों में।
जी।
इन दिनों में आपका दिल करता है कि मैं लेटे रहूं, इन दिनों में बेचैनी सी रहती है, काम करने को दिल नहीं करता।
जी, बेचैनी से। जी।
तो यही एक कारण होता है शेफाली जी। हम घर पे ऐसा क्या लाएं जिससे हमारे सूर्यदेव अच्छे हो जाए।
जी। जी, पानी डालना।
आजकल कहते हैं पानी डालो तो दीपक जलता है।
जी।
देखिए कैसे दीपक आ गए हैं
जी। जी, ये आर्टिफिशियल दीपक हैं।
कि हमारे घर में मच्छर, बैक्टीरिया, मलेरिया जितनी भी प्रॉब्लम होती है इसी, इसी मौसम में होएंगे, आपको आएगी। तो उसको बचने का एक ही तरीका है,
जिनका जन्म पंद्रह अक्टूबर से लेकर पंद्रह नवंबर तक है, यानी कि उनके सूर्यदेव तो नीच के आगे, तो उनको क्या कब तक शांति की पूजा करवानी चाहिए?
कब तक शांति नहीं करवाते, सूर्यदेव के मंत्र नहीं पढ़ाते, तो जो बच्चा जन्म ले चुका है, गोल्ड घर में नहीं आता, बड़े घर का सुख नहीं मिलता, बृहस्पति खराब होने से खानदान साथ में नहीं जुड़ता। शेफाली जी, ये जो पूरा महीना है ये दान पुण्य के लिए बहुत अच्छा है। सूर्यदेव नीच के होते हैं तो दान पुण्य जो आपका किया होता है बहुत ज़्यादा लगता है।
तो जॉब से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी, बिजनेस से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी, तो वो क्या उपाय कर सकते हैं?
आपने हाथ में सूर्य यंत्र लिखने हैं, उसको आपने चलते पानी में जल प्रवाहित करना, हाथ से लिखे हुए। कि उनतीस तारीख को शेफाली जी धन धनतेरस आने वाली है।
जी, धनतेरस आएंगे तो उस
चंद्र के साथ जब भी केतु आता है तो चंद्रमा खराब हो जाता है। जिस जिसके मन परेशान रहता है, जिसका चंद्रमा बहुत ज़्यादा खराब होता है, जिसका रात को डर लगता है, तो चांदी का सिक्का उस दिन जरूर खरीदे।
इकतीस तारीख को, जिसे हम छोटी दीपावली कहते हैं, नरक चतुर्दशी भी बोलते हैं हम उस दिन, तो उस दिन क्या करें हम?
शेफाली जी, उस दिन कुछ करो ना करो, लेकिन यम का दिया जरूर जलाना चाहिए। अकाल मृत्यु जिसकी होती है शेफाली जी, उसकी अकाल मृत्यु नहीं होती।
जी।
The secret of your life.
नमस्कार जी, मैं Shefali secret of your life programme में आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। एक बार फिर से आपके सामने हाजिर है। आज का एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जो लोग अक्टूबर और नवंबर के महीने में ज़्यादा परेशान रहते हैं उनके लिए ये वीडियो है। तो पहले स्वागत कर लेते हैं हम प्रोफेसर Gurdeep Arora साहब का। प्रोफेसर साहब, ओम नमः शिवाय।
नमस्कार।
प्रोफेसर साहब, जो दीपावली के दिन होते हैं ना, ये बहुत अच्छे दिन होते हैं, पैसा कमाने वाले दिन होते हैं, बिजनेस को ग्रो करने वाले दिन होते हैं। लेकिन 100 में से 33% लोग ऐसे हैं जो इन दिनों में बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, उनके दिन बिल्कुल भी अच्छे नहीं जाते, उनका बिजनेस जो है बिल्कुल ग्रो नहीं करता। ऐसा क्यों?
शेफाली जी, ब्रह्मांड की आत्मा सूर्य, हमारी पृथ्वी की आत्मा भी सूर्य है।
सूर्य, सूर्य
और ये जो अक्टूबर और नवंबर का महीना होता है, हमारे सूर्यदेव कमज़ोर होते हैं, सूर्यदेव तुला राशि में जा चुके होते हैं और ग्रहों के राजा हैं सूर्यदेव।
जी। जी।
जितने भी हमारे ग्रह हैं, राजा है, बड़े हैं सबसे ज़्यादा, और सबको अपने साथ बांध के रखा हुआ है, सभी उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाते हैं।
जी।
तो जब हमारे राजा ही कमज़ोर हो जाएं तो प्रजा का क्या हाल होगा?
बुरा हाल।
बुरा हाल। सौ में से तैंतीस परसेंट लोगों का सूर्य देव जिसका बलवान होता है, उनके काम डाउन होने शुरू हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि सूर्यदेव डाउन हो जाते हैं, नीच राशि में सूर्यदेव आ गए।
जी। जी।
तो सूर्यदेव जिनके पहले से नीच राशि में बैठे हुए हैं वो भी परेशान हो जाते हैं,
यानी उच्च वाले सूर्य भी परेशान और नीच वाले भी परेशान।
परेशान और नीच वाले सूर्य, हाँ, इसलिए तैंतीस परसेंट लोगों को मैंने बोला, यानी कि तैंतीस परसेंट लोग पूरी दुनिया ये दो महीने में परेशान रहती है।
जी। जी।
इस बार तो मंगल भी नीच का आ रहा है और इस बार राहु और केतु भी नीच चल रहे हैं।
जी। नीच के हैं।
देखिए इस दीपावली पे तो मंगल नीच का, दोस्त मित्रों के साथ लड़ाई झगड़ा, रिश्ते नातों के साथ लड़ाई झगड़ा, और राहु नीच का, जो आपने कमाना था इतना ज़्यादा वो कमा नहीं पाओगे इस दीपावली पे।
जी।
कहते हैं हमने तो बहुत कुछ लगाया था इस दीपावली पे, बिकेगा नहीं, तो ये पहले से बता दिया क्योंकि राहु केतु नीच के आने वाले हैं।
नीच के हैं,
अरे भाई सामान ध्यान से खरीदना भाई, जितना ज़्यादा खरीदते हो थोड़ा सा कम लेना। इस बार दीपावली इतनी अच्छी नहीं जाने वाली क्योंकि राहु केतु भी नीच के हैं, मंगल भी और सूर्यदेव भी नीच के चल रहे हैं।
नीच के हैं, नीच के। जी।
तो इसलिए ये जो दिन होते हैं शेफाली जी, ये थोड़े से ख़राब होते हैं, सूर्यदेव नीच के होते हैं तो।
जी।
लेकिन हम शुभ इसलिए मानते हैं क्योंकि हमारे प्रभु श्री राम जी सीता माता को लेके आए थे।
जी।
हम शुभ इसलिए मानते हैं तो कि हमारे इस दिनों में आ, महान हमारे जो भगवान जी है वो घर पे वापस आए थे, राजपाट मिला था, हम इसलिए इनको मानते हैं। तो देखिए शेफाली जी, इन दिनों में जिन जिन का सूर्यदेव खराब है, अगर वो सूर्यदेव के पहले से ही आराधना करनी शुरू कर दें, उनकी आराधना करें, उनको जल दें और सूर्य के बारह नामों का नाम लें और गुड़ का दान करें, गेहूं का दान करें।
जी।
अगर वो ऐसे करते हैं, कनक धारा स्रोत पढ़ते हैं, तभी तो हम दीपावली के दिन पढ़ते हैं ना कनक धारा स्रोत, श्री सुक्तम।
जी।
तो दीपावली पे हम क्यों पढ़ते हैं? यही एक कारण है ताकि हमारे जो सूर्यदेव नीच के चल रहे हैं, हमें जो नुकसान आएगा, जो हमारी परेशानियां, आपको देखा होगा कि आपका जो मन है वो लग नहीं रहा होगा इन दिनों में।
जी।
इन दिनों में आपका दिल करता है कि मैं लेटे रहूँ, इन दिनों में बेचैनी सी रहती है, काम करने को दिल नहीं करता।
जी, बेचैनी से। जी।
तो यही एक कारण होता है शेफाली जी।
जी।
तो मैं तो हर दफ़ा सबको ही बोलता हूँ, शहद चाट के सुबह की सैर कीजिए, सूर्यदेव को अच्छा कीजिए। जब सूर्य लाली में होते हैं तो उनको प्रणाम कीजिए, उनका नाम लीजिए, उनकी आराधना कीजिए ताकि आपका सूर्य अच्छा जाए। तो सूर्य को अच्छा करने के और भी कई कारण हैं। हम घर पे ऐसा क्या लाएं जिससे हमारे सूर्यदेव अच्छे हो जाए।
जी।
आपको पता होगा पुराने ज़माने में एक हटड़ी हम दीपावली पे लेके आते थे, लेके आते थे, लक्ष्मी और गणेश जी बीच में बने होते थे।
जी, बिल्कुल। बने होते थे।
तो हम वहाँ पे जोत जलाते थे, फिर उसको रखने के बाद हम जल प्रवाहित करते थे या फिर किसी को दान करते थे।
जी।
हमारे पुराने रीति रिवाज ऐसे होते थे, तो लेकिन हम वो आजकल बिल्कुल ही भूल गए हैं।
जी, बिल्कुल।
आजकल तो शेफाली जी क्या कहना दीपकों का, पहले दीप हुआ करते थे सरसों के तेल के, आजकल कहते हैं पानी डालो तो दीप जलता है।
जी, पानी डालना। जी।
देखिए कैसे दीपक आ गए हैं, <laughs> पानी डालो और चलते हैं।
जी। जी, ये आर्टिफ़िशियल दीपक हैं। जी।
तो देखिए ये सारी चीज़ें ना शेफाली जी, जैसे जैसे आर्टिफिशियल ज़िंदगी ला, ला रहे हैं ज़िंदगी में आप, वैसे वैसे आपकी ज़िंदगी में दुख बढ़ने शुरू हो जाते हैं।
जी।
तो पहले दीपक दान करने का ये मतलब था ताकि आप सरसों का दीपक दान कीजिए, यानी कि लगाइए उसको, उससे जो जितने भी मच्छर इस दिनों में बैक्टीरिया पैदा होता है, मच्छरी आती है, वो सरसों के तेल से, कड़वे तेल से वो मर जाती है, तो इंसान को बीमारियां नहीं लगती।
जी। जाती।
मैं हर दफ़ा बोलता हूँ भाई दीप दीपक लेके आइए, लेकिन कौन से दीवे लेके आने आपने, जो मिट्टी के होते हैं, जो कुम्हार बनाते हैं, उसमें आप एक दिन पहले हम लेके आते थे, पानी में भिगोते थे ताकि सरसों का तेल सारा चूस जाए।
मिट्टी के। जी।
ऐसे ही करते थे शेफाली जी, आजकल कलर आते हैं।
जी, आजकल कलर्ड आते हैं।
नहीं, मैं पहले की बात कर रहा हूँ, तो पहले ऐसे किया करते थे, उसको पानी में भिगोया जाता था, फिर बाद में पानी डाला जाता था, फिर बाद में तेल डाला जाता था, तो वो सारी रात चलते थे।
जी। जी, बिल्कुल। जी। जी, बिल्कुल।
आजकल वो ज़माने ही बीत गए हैं, ना ही कोई करता है। उसके पीछे एक रीज़न होता था ताकि हमारे घर में मच्छर, बैक्टीरिया, मलेरिया जितनी भी प्रॉब्लम होती इसी इसी मौसम में होएंगे आपको आएगी। तो उसके बचने का एक ही तरीका है, सरसों का तेल का दिया जलाना। तो कपूर की टिक्की भी कई स्त्री बहुत ज़्यादा समझदार है, मैंने देखा है, कुछ हमारे पास आते हैं, कहते हैं हम बर्तन मांजने के बाद एक कपूर की टिक्की जला देते हैं ताकि बैक्टीरिया किचन में होता ही नहीं। देखिए कितनी अच्छी चीज़ें हैं जो पुराने बुज़ुर्ग बताते हैं, तो वो लोग अभी भी अपनाते हैं, तो लेकिन हम नहीं अपनाते।
जी। जी।
पहले क्या किया करते थे, एक सरसों का तेल का दिया घर में जला देते थे खाना खाने के बाद सोने से पहले, ताकि मच्छर सारा भाग जाए।
जी। जी, मच्छ जी।
तो वो चीज़ें आजकल तो वो कछुआ छाप आती है, कई और आई चीज़ें आती हैं जिससे आपको बीमारियाँ भी लगती हैं और आप देखिए उसकी सुगंध से आपको प्रॉब्लम आएगी।
नहीं।
हालांकि जो सरसों का तेल की सुगंध से आपके जो अंदर का बैक्टीरिया ख़राब है वो भी मरता है। और आपने क्या करना है, सबसे पहले तो सूर्यदेव की आराधना करनी है जो नीच के चल रहे हैं, जिससे ये जो दीपावली है आपकी ख़राब ना जाए। हाँ, इस दीपावली पे राहुदेव नीच के हैं, केतुदेव नीच के हैं, मंगल नीच के हैं, सूर्यदेव नीच के हैं, गुरुदेव खराब राशि में है भाई। तो देखिए गुरुदेव शुक्र की राशि में चल रहे हैं, वो भी वक्री हो करके बेनिफिट कहाँ से देंगे।
तो प्रोफेसर साहब, जिनका जन्म 15 अक्टूबर से लेकर 15 नवंबर तक है, यानी कि उनके सूर्यदेव तो नीच के आ गए, तो उनको क्या कब तक शांति की पूजा करवानी चाहिए?
शेफाली जी, कत्तक शांति हम किसको बोलते हैं? जब सूर्यदेव नीच के होते तो करवानी चाहिए। जो हमारे पुराने बुजुर्ग थे वो बहुत ज़्यादा समझदार हुआ करते थे, तो पहले से ही बता देते थे कत्ते के महीने में ये जन्म लिया तो कत्तक शांति जरूर करवानी चाहिए।
जी।
तो वो पहले से सूर्यदेव की आराधना करवाते थे। तो आजकल कोई नहीं करता, आजकल बहुत कम लोग मानते हैं इन चीज़ों को। तो हमारे संस्कार बहुत ज़्यादा हुआ करते थे, मुंडन का भी एक संस्कार हुआ करता था, तो वो भी नहीं करते।
जी। जी, बिल्कुल।
बहुत सारी चीज़ें थी जिससे हमारे जो बच्चा होने वाला था या जो हमारे आने वाली पीढ़ी है वो जागृत होने वाली थी, तो वो सब संस्कार ख़त्म कर दिए। कत्थक शांति ज़रूर करवानी चाहिए सूर्यदेव की। अगर आप शांति नहीं करवाते, कत्थक शांति नहीं करवाते, सूर्यदेव के मंत्र नहीं पढ़ाते, तो जो बच्चा जन्म ले चुका है जिसका कामकाज नहीं चलता, तो कामकाज चलना शुरू हो जाता है।
प्रोफेसर साहब, जो लोग रिचुअल्स को भूल जाते हैं, अपने संस्कारों को भूल जाते हैं, उनका कौन सा ग्रह खराब होता है?
बृहस्पति देव खराब हो जाते हैं।
जी।
जिसका बृहस्पति देव खराब हो जाता है शेफाली जी, वह पहली बात तो ये है कि बुजुर्गों का मुख नहीं देखते, पढ़ाई पूरी नहीं होती, गोल्ड घर में नहीं आता, बड़े घर का सुख नहीं मिलता, बृहस्पति खराब होने से खानदान साथ में नहीं जुड़ता, पूरा का पूरा खानदान छोड़ के उसको चला जाता है।
जी। जी।
बृहस्पति खराब की निशानियां होती हैं। तो बृहस्पति को अगर ठीक करना चाहते हो तो जितने भी आप अपने पुराने बुजुर्ग करते थे रीति रिवाज, उसको मत छोड़िए, वो करते रहना चाहिए। उसके बहाने दान पुण्य हो जाता है। जो हमारे जाने अनजाने में शेफाली जी पाप होते हैं, वो हमसे पाप तो देखिए हम बैठे हुए हैं तो कब पाप कर रहे हैं, देखिए सोते वक्त भी हम पाप करते हैं।
जी।
क्या होता है, हम सो रहे हैं, जो हमारे शरीर के साथ छोटा छोटा बैक्टीरिया है, छोटे छोटे जीवाणु हैं, जब हम सोते तो लाखों जीवाणु मरते हैं बिस्तर पे।
जी बिल्कुल।
तो हम हमें तो पता ही नहीं, हम तो सोते हैं, लेकिन हमारे जाने अनजाने की गलतियां जो है ये दान पुण्य ही दूर करता है। कहते हुए ना, जो इंसान मर जाता है उसका साथी कौन होता है? जो किया हुआ दान होता है वही साथी आपका बनते हैं।
उसका साथ है।
तो इसलिए दान पुण्य जरूर करना चाहिए। ये जो हमारे रीति रिवाज होते हैं ये दान पुण्य ही सिखाते हैं। शेफाली जी, ये जो पूरा महीना है ये दान पुण्य के लिए बहुत अच्छा है। सूर्यदेव नीच के होते हैं तो दान पुण्य जो आपका किया होता है बहुत ज़्यादा लगता है।
तो दान पुण्य जरूर करना चाहिए इस महीने में, अक्टूबर और नवंबर के महीने में। ये आपको दान पुण्य कहते हैं ना, जो आपकी गलतियां की हैं, जो आपके अनजाने अनजाने में पाप होते हैं, वो दूर होते हैं।
प्रोफेसर साहब, अब बारी आती है उपायों की, यानी कि जिनकी कुंडली में सूर्यदेव उच्च के हैं या फिर नीच के हैं, सूर्यदेव एक नंबर राशि के हैं या फिर सात नंबर राशि के हैं, तो उनको जॉब से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी, बिजनेस से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी, तो वो क्या उपाय कर सकते हैं?
इस महीने शेफाली जॉब मिलती भी नहीं है क्योंकि सूर्यदेव नीच के होते हैं।
जी।
और उपाय के लिए तो वैसे तो मैं सबसे आसान उपाय बताता हूँ। हाथ के, आपने हाथ में सूर्य यंत्र लिखने हैं, उसको आपने चलते पानी में जल प्रवाहित करना, हाथ से लिखे हुए। अगर नहीं मिलते तो आप ढूंढ लीजिए, उसको हाथ से लिखिए। आठ ले लीजिए, बत्तीस ले लीजिए, भोजपत्र के ऊपर लिखना है अनार की कलम के साथ और रोली के साथ। अगर आप सूर्य यंत्र बनाते हो और उसको चलते पानी में जल प्रवाहित करते हो, जो ये महीने दो खराब जाते हैं वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं जाएंगे। हाँ, अगर आप चाहते हो कि हमको ये कठिन उपाय लगता है तो सिंपल साधारण सा उपाय दे देता हूँ। सवा किलो कणक आपने धार्मिक स्थान पे दे के आनी। पहले तो क्या करते थे पुराने ज़माने में, तुलादान करते थे। तुलादान का मतलब ये होता है कि आपके वज़न का गेहूँ दान करना, अपने आपका कितना वज़न है उसका गेहूँ दान धार्मिक स्थान पे दे के आना। आजकल गेहूं लेता कोई नहीं तो आटे की थैलियाँ भी दे सकते हो। वैसे आटा शुक्र होता है, गेहूं जो होता है वो हमारी कणक किससे आती है? सूर्य ग्रह से। गुड़ भी सूर्य ग्रह से आता है। गेहूं और गुड़ दोनों इकट्ठे कर सकते हैं, सवा सवा किलो अगर। लेकिन सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आने वाले इन दिनों में त्यौहार में, जैसे कि उनतीस तारीख को शेफाली जी धन धनतेरस आने वाली है, तो धनतेरस के दिन आप चांदी का सिक्का, सोने का सिक्का लेकर आ सकते हो।
जी, धनतेरस आए गए, तो उस दिन क्या कर सकते
आपको पता है धनतेरस जिस दिन आ रही है उस दिन चंद्र के साथ केतु आ रहा है शेफाली जी।
हैं? जी।
तो चंद्र के साथ जब भी केतु आता है तो चंद्रमा खराब हो जाता है। जिस जिसके मन परेशान रहता है, जिसका चंद्रमा बहुत ज़्यादा खराब होता है, जिसका रात को डर लगता है, तो चांदी का सिक्का उस दिन जरूर खरीदे। तो उस दिन भी आपने दीपक दान करना। तो दीपक दान करने का मतलब ये होता है कि दीपक जगाने हैं आपने अपने घर में।
प्रोफेसर साहब, इस बार जो दीपावली है वो एक नवंबर की है, लेकिन इकतीस तारीख को, जिसे हम छोटी दीपावली कहते हैं, नरक चतुर्दशी भी बोलते हैं हम उस दिन, तो उस दिन क्या करें हम, कौन सा उपाय करें?
शेफाली जी, उस दिन कुछ करो ना करो, लेकिन यम का दिया जरूर जलाना चाहिए।
जी।
जिसकी अकाल मृत्यु होती है, जैसे अकाल मृत्यु कैसे होती है, एक्सीडेंट हो जाता है, या फिर कई दफ़ा आग लग, आग में बंदा जा रहा है गाड़ी में, गाड़ी में आग लग जाती है, मर जाता है बंदा, पहाड़ी से नीचे गिर गया, कुछ भी अकाल मृत्यु जिसकी होती है शेफाली जी, उसकी अकाल मृत्यु नहीं होती।
जी।
जो चौमुखा दीपक घर पे जलाते हैं यम का दिया, यम का दिया किसमें जलाना होता है? साउथ वेस्ट कोण में। साउथ वेस्ट कोण में यम का दिया जलाइए तो देखिए, जिसके घर में कहते हैं ना हमारे घर में सदस्य चला जाता है, अचानक चला गया, वो ऐसा कभी नहीं होता।
प्रोफेसर साहब, आज आपने बहुत अच्छे ढंग से समझाया कि पंद्रह अक्टूबर से लेकर पंद्रह नवंबर तक जिनका सूर्य नीच है तो वो लोग परेशान रहने वाले थे, लेकिन आज का वीडियो देखने के बाद वो बिल्कुल परेशान नहीं रहेंगे। उनका बिजनेस जो है वो ग्रो करेगा, जो घर में दिक्कतें आ रही हैं वो दिक्कतें नहीं आएंगी। तो आपको बताया गया है कि नरक चतुर्दशी का और धनतेरस के दिन क्या ला सकते हैं, पूरी वीडियो में डिटेल में जानकारी दी गई है इसके बारे में, तो आप वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम जल्द ही अगली जानकारी के साथ मिलेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही। ओम नमः शिवाय।